नमस्कार आप देख रहे हैं मनी मंच दोस्तों आज मैं फिर से हाजर हूँ एक बिलकुल नई इन्वेस्टमेंट जानकारी के साथ आज हम बात करेंगे Access Mutual Fund की एक शांदार स्कीम के बारे में जहां हम SIP के थ्रू हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करके एक बड़ा फंड तयार कर सकते हैं तो चलिए सबसे पहले हम जानते है Access Mutual Fund की इस स्कीम के बारे में और उसके बाद हम इसे कैलकुलेट भी करेंगे की कैसे आप रोजाना 50 रुपे बचा कर 9.5 करोड रुपे तक का फंड तयार कर सकते हैं इस स्कीम का नाम है Access Small Cap Fund Direct Plan जैसा की नाम से ही पता चल जाता है कि यह एक Small Cap Fund है जो छोटी साइच की कमपनियों के स्टॉक्स में पैसे इन्वेस्ट करता है जबसे यह स्कीम स्टॉट हुई है यानि नवंबर 2013 से लेकर अब तक इस स्कीम में काफी अच्छे रिटर्न्स दिये है अगर किसी ने इस स्कीम में 5 साल पहले 1 लाख रुपे इन्वेस्ट किये थे तो वो आज 3 लाख 37,000 हो गए है यानि 5 साल में 3 गुना से ज़्यादा का रिटर्न अगर आप हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करके लॉंग टम में एक बड़ा फंड तयार करने के बारे में सोच रहे है तो ये स्कीम आपके लिए एक अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन हो सकती है लेकिन दोस्तों, स्मॉल कैप म्यूच्वल फंड में रिस्क बहुत ज्यादा होता है इसलिए इन फंड में आपको अपनी रिस्क प्रोफाइल देखकर ही निवेश करना चाहिए दोस्तों, अगर बात करें एक्सिस स्मॉल कैप फंड की होल्डिंग्स की, तो इस फंड की टॉप होल्डिंग्स है यानि इस फंड ने इन कंपनीच के शैज में अपना पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है दोस्तों, अगर हम इस स्कीम के रिटर्न की बात करें तो, इस स्कीम का ओल टाइम रिटर्न 24.83 प्रतिशत का है इस स्कीम का 7 साल का रिटर्न 21.18 प्रतिशत का है और इस स्कीम का 5 साल का रिटर्न 27.49 प्रतिशत का है अगर हम पिछले 3 साल का return देखे तो, पिछले 3 साल में इस scheme में 35.09 प्रतिशत return दिया है, और पिछले 1 साल की बात करें तो, इस fund में return दिया है 26.24 प्रतिशत का, अगर बात करें इस fund की ranking की, तो Chrisil ने Axis Small Cap fund को number 3 पर रखा है, Value Research ने इसे 5-star rating दी है इस fund में minimum investment, SIP के जरिये 100 रूपे और lump sum 500 रूपे कर सकते है यानि आप इस scheme में 100 रूपे के छोटे से amount से investment स्टार्ट कर सकते है Maximum की कोई limit नहीं है, आप जितना चाहे उतना पैसा invest कर सकते है इस fund का NAV अभी 89.59 रूपे चल रहा है इस scheme का fund side 16,175 करोड रूपे का है, इसका expense ratio है 0.54 प्रतिशत का ये तो बात हुई इस scheme की details की दोस्तों, आगे इस वीडियो में हम calculate करके देखते है कि अगर आप इस scheme में 1.7.1 रूपे lump sum invest करते हैं तो आपका पैसा कितने साल में कितना हो जाएगा या फिर अगर आप इस scheme में 50 रूपे रोजाना यानि 1500 रूपे महीना से SIP शुरू करते हैं तो आपको कितने साल में कितना पैसा मिलेगा दोस्तों, सबसे पहले हम 1.0.000 रूपे की lump sum investment को calculate कर लेते हैं यहाँ पर हमने return माना है 24 प्रतिशत का जो की इस scheme का all time return है दोस्तों, यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी चाहिए की mutual fund में returns की कोई guarantee नहीं होती है यहाँ पर हम 24 प्रतिशत का return सिर्फ calculations के लिए मान कर चल रहे है और आने वाले time में यह 24 प्रतिशत से कम या ज्यादा हो सकता है अगर आप इस एक लाख रुपे को 5 साल के लिए invest करते है और इस पर return मिल जाता है 24 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा एक लाख 93,162 रुपे का एक लाख रुपे जो आपने invest किये है उन्हें मिला के आपको जो total पैसे मिलेंगे वो 2,93,162 रुपे होंगे अगर आप इस पैसे को 10 साल के लिए invest करते है और इस पर return मिल जाता है 24 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा 7,69,442 रुपे का एक लाख रुपे जो आपने invest किये है उन्हें मिला के आपको जो total पैसे मिलेंगे वो 8,69,442 रुपे होंगे अगर आप इस पैसे को 20 साल के लिए invest करते है और इस पर return मिल जाता है 24 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा 72,86,444 रुपे का एक लाख रुपे जो आपने invest किये है उन्हें मिला के आपको जो total पैसे मिलेंगे वो 73,86,444 रुपे होंगे अगर आप इस पैसे को 30 साल के लिए invest करते है और इस पर return मिल जाता है 24 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा 6,34 करोर रुपे का एक लाख रुपे जो आपने invest किये है उन्हें मिला के आपको जो total पैसे मिलेंगे वो 6,35 करोर रुपे होंगे इस प्रकार आप इस स्कीम के अंदर एक साथ एक लाख रुपे invest करके 30 साल में 6,35 करोर रुपे तक का fund तयार कर सकते है दोस्तों अब हम calculate करके देखते है कि अगर आप इस स्कीम में रोजाना 50 रुपे बचा कर यानि 1500 रुपे महीना से SIP शुरू करते है तो आपको कितने साल में कितना पैसा मिलेगा यहाँ पर हमने return expect किया है 24 प्रतिशत का जो की इस स्कीम का all time return है अगर आप इस 1500 रुपे की मंथली SIP को 5 साल जारी रखते है और इस पर return मिल जाता है 24 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा 84,499 रुपे का 90,000 रुपे आप इसके अंदर invest करेंगे और total value जो होगी वो 1,74,499 रुपे की होगी अगर आप इस SIP को 10 साल जारी रखते है और इस पर return मिल जाता है 24 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा 5,67,035 रुपे का 1,80,000 रुपे आप इसके अंदर invest करेंगे और total value जो होगी वो 7,47,035 रुपे की होगी अगर आप इस SIP को 20 साल जारी रखते है और इस पर return मिल जाता है 24 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा 84,28,988 रुपे का 3,60,000 रुपे आप इसके अंदर invest करेंगे और total value जो होगी वो 87,88,988 रुपे की होगी अगर आप इस SIP को 30 साल जारी रखते है और इस पर return मिल जाता है 24 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा 9,48,000 रुपे का 5,40,000 रुपे आप इसके अंदर invest करेंगे और total value जो होगी वो 9,54,000 रुपे की होगी इस प्रकार आप इस स्कीम के अंदर रोजाना 50 रुपे बचा कर यानि 1500 रुपे महीना से SIP शुरू करके 30 साल में 5,40,000 रुपे जमा करके 9,54 करोर रुपे तक का फंड तयार कर सकते है दोस्तों यह इस फंड में निवेश की सलाह नहीं है म्यूच्वल फंड में निवेश बजार के जोकिमों के अधीन है इसलिए निवेश से पहले अपने अड्वाइजर से परामर्श कर ले अगर हम कुछ और स्मॉल कैप म्यूच्वल फंड की बात करे तो वो है यह सारे स्मॉल कैप फंड भी काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे है तो आपको यह प्लान कैसा लगा और इसमें इन्वेस्टमेंट के बारे में आपकी क्या राय है इसके बारे में हमें कमेंट करके जरूर बताए इसके अलावा आप कौन से म्यूच्वल फंड के बारे में विडियो देखना चाहते है वो भी हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताए दोस्तों, म्यूच्वल फंड में निवेश करने के तीन तरीके होते है पहला फंड कमपनी की वेबसाइट, दूसरा ब्रोकर के थुरू और तीसरा घर बैठे मोबाइल अप के द्वारा अगर आप मोबाइल अप के जरूर निवेश करना चाहते हैं तो अब स्टॉक्स का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है उस पर क्लिक करके आप अपना डीमिट अकाउंट ओपन करके डिरेक्ट इन्वेस्ट कर सकते हैं धन्यवाद